साथियों, आपकी सरकार ये सभी काम कर पा रही है, तो इसके पीछे एक बड़ा कारण है, आपको मालू है, ये सब कैसे हो रहा है, आप बताएंगे, ये सारा इतना पैसा हम खर्च कर रहे हैं, इतनी योजना ही चला रहे हैं, पहला कि तुना में ते, ये कैसे हो रहा है भई, क्या कारण है, बता पाएंगे आप, मोदी नहीं, ये इसलिए हो रहा है, कि पहले मलाई बिचोलिये खाते थे, आज वो सारा बंद हो गया है, चोरी लूट की दुकानों को ताले लग गए हैं, गरीब के हक का गरीब को मिल रहा है, और इसलिए पाई-पाई का सदुप्योग हो रहा है, ये सब से बड़ा कारण है, कि बिचोलिये गए कमिशन खोरों के खिलाब, एक व्यापक सफाई अभ्यान चलाया है, जब मैं शहर की सफाई की बात करता हूँ, गाउं की सफाई की बात करता हूँ, तो मैंने सरकार में भी सफाई चलाई है, दिल्ली में सत्ता के गलियारे से लेकर, किसानों की मंडी और राशन की दुकानों तक बिचोलियों को हटाने की मुहिम ये चौकीदार ने छेड़ के रखी है आर इसी का परणाम है कि जो सत्ता को अपना जन्मसीद अधिकार समझते थे पीडी दर पीडी राजपरंपरा की तरह ये कुर्सी उनी के खाते लिखी गई थी यही वो समझ बेठे थे ऐसे बड़े बड़े दिग्यज भी आज कानून के कट घरे में खड़े दिखते हैं भाईयों टैक्स चोरी से लेकर रक्षा सवदों में रिस्वत खोरी के जवाब आज उनको देने पड़ रहे हैं पसीना छुट रहा हैं आपने देखा हैं आँखे फटी फटी रहे जाती है भाई और बेनों पहले की सरकार ने बिचोलियों के जिस कल्चर को सिस्टिम का हिस्सा बना दिया था उन्होंने गरीबों का हक तो चीना ही था देश की सुरक्षा के साथ भी बहुत बड़ा खिलवार किया मैं कल अकबारों में देख रहा था कि हेलिकॉप्टर गोटा लेके जिस बिचोलियों को सरकार खोज रही है उन भी चोलियों में से एक को विदेश से उठा करके लाया गया है अभी जेल में बंध है उसने एक चौकाने वाला खुलासा किया है मिडिया रिपोर्ट के मुताबिक वो सिरफ हेलिकॉप्टर वाली डील में ही सामिल नहीं था बलकि पहले की सरकार के समय लड़ा को विमानों का जो सोदा जाहोरता था उसमें भी उसकी भूमी का थी मिडिया वाले कह रहे हैं कि ये मिशेल मामा किसी दूसरी कंपनी के विमानों के लिए लौबिंग कर रहा था अभी सवाल का जवाब मिलना जरूरी है कि कॉंग्रेस के नेता जो शोर अभी कर रहे हैं उसका मिशेल मामा से क्या कनेक्शन है ये कॉंग्रेस को लूटने देना चाहिए का पाई-पाई का हिसाम मांगना चाहिए ये ने मांगना चाहिए चोकिदार ने अपना काम करना चाहिए कंपना कर नंए है आपके असिरवाद है इसलिए चोकीदान लड़ रहा है बड़ा बड़े दिग्यचों के साथ लड़ा है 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 कहीं मिशेल मामा की सौधे बाजे से ही तो वो समय का डिल रुक नहीं गई थी साथ लड़ा इन तमाम सवालों का जवाब जांच एजन्सियों तो डून रही है देश की जनता भी जवाब मांग रही है बिचे उलियां के जो भी हमदर्द है उनको देश की सुरक्षा से किये गए खिलवार का जवाब देना होगा कमिशन खोरों के ये सारे दस्दोस्त इकटा होकर चोकीदार को डराने के सपने देख रहे हैं लेकिन मोदी हैं दूसरी मिट्टी का बना हुआ है न उसे खरीद पाओगे न उसे डना पाओगे इस देश के लिए वो पाई-पाई का हिसाब लेके रहेगा लेकिन मुझे पता है उनको बहुत निराता हाथ लगने वाली क्योंकि ये चोकीदार न सोता है और कितना ही अंधेरा क्यों न हो वो अंधेरे को पार करके चोरों को पकड़ने की ताकत रखता है भाई और बेहनों चोकीदार को ये शक्ति ये चोकीदार की शक्ति का कारण क्या है वो कौन सी ताकत है भाई और बहनों आपके आसिदवाद ये ही चोकीदार की ताकत है मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ वो लोग लाख मुझे गाली दे लगातार जूट बोले बार बार जूट बोले जहां चाहे वहां जूट बोले जोर जोर से जूट बोले लेकिन चोकीदार ये सभाई अभियान को बंद नहीं करेगा न्यू इंडिया के लिए बिचोलिया इससे मुक्त व्यवस्था का निर्मान होनी चाहिए